नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस लेटेस्ट वीडियो में हम कैलकुलेशन करेंगे कि पाँच हज़ार रुपये पेंशन किसको मिलने वाली है और तीन हज़ार रुपये पेंशन किसको मिलने वाली है और दो हज़ार रुपये पेंशन किसको मिलने वाली है, हज़ार रुपये पेंशन किसको मिलने वाली है। ये दोस्तों EPFO के आंकड़ों के अनुसार हम कैलकुलेशन करेंगे। ये दोस्तों रिटायरमेंट के अनुसार अलग अलग तरीके से दर्शाया गया है, जो कि मैं इस वीडियो के अंदर हमारे सर से कैलकुलेशन करवा करके आपको दिखाऊंगा। वीडियो को अंत तक देखना है। 2005 में रिटायर हुए हैं उनको कितनी पेंशन मिलेगी और 2005 में अगर आप रिटायर हुए हैं उस समय आपकी सैलरी कितनी थी, बीस हज़ार थी या फिर पाँच हज़ार थी या फिर पचास हज़ार थी, तो आपको उसके हिसाब से पेंशन मिलने वाली है। अगर आप 2005 में रिटायर हुए हैं और आपको पचास हज़ार सैलरी मिल रही थी तो आपको सोलह हज़ार रुपये पेंशन मिल भी सकती है। लेकिन दोस्तों आप 2005 में रिटायर हुए हैं और आपकी सैलरी पाँच हज़ार रुपये थी तो उसके लिए अलग पेंशन है। ऐसे ही दोस्तों 2005 का भी हम बताएंगे, पाँच तक ही बताएंगे हाईएस्ट, और उसके बाद का तो ज़्यादा आंकड़ा पता है नहीं, तो उसका आगे कोई वीडियो में कोशिश करेंगे बताने की। और 2005 से पहले जैसे कि अट्ठानवे में कोई, उन्नीस सौ अट्ठानवे में कोई रिटायर हुआ है, या फिर कोई सत्तानवे में, चौरानवे में, या फिर नब्बे में, या फिर अस्सी में, उनके लिए हम आज आंकड़े लेकर के आए हैं और पूरी लिस्ट आपको इस वीडियो के अंदर बताएंगे कि किस प्रकार आपको पेंशन मिलने वाली है। जी दोस्तों, हम आपको हर रोज़ एकदम राइट इन्फॉर्मेशन देते हैं, राइट वीडियो देते हैं, एक भी वीडियो गलत नहीं होता है। अगर आप मुझे कमेंट बॉक्स में करके बता सकते हैं, हालांकि मुझे अच्छा प्यार मिल रहा है, एक दो बंदे हैं जो कि गलत है, फेक है, फलाना ढिमका ऐसा कह रहे हैं, लेकिन मैं जो अपडेट देता हूँ ऑफिशियल चैनल से लेकर देता हूँ। आप बोलो तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे सकता हूँ, ठीक है, जहाँ पर आप भी जा करके देख सकते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि मैं जो अपडेट देता हूं वो मुझे जहां तक मिलता है, संभव है कि मैं दो चार जगहों पर देख करके उसके बाद में ही आपको अपडेट देता हूं। अगर आपको ऐसा लगे कि तू फेक न्यूज़ दे रहा है, फलाना दे रहा है, ढिमका दे रहा है, तो मैं आज ही चैनल बंद करने के लिए तैयार हूँ। आप अगर आज इस वीडियो के अंदर बताते हैं तो मैं आज भी चैनल बंद कर दूंगा मेरा, ठीक है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपके लिए ही कर रहा हूँ। अगर आप बोलो कि हमें न्यूज़ नहीं चाहिए तो आज से मैं वीडियो बनाना बंद कर दूंगा, ये वीडियो मेरा लास्ट होगा, ठीक है। ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि तीन तारीख को तीन तारीख को होने वाली हमारी बैठक है, जिसमें तीन नवंबर को, जिसमें पाँच हज़ार रुपये पेंशन सभी को मिलेगी, या फिर इस आंकड़े के मुताबिक हमें पेंशन मिलने वाली है, वो आंकड़ा आप देख सकते हैं। EPFO का जो आंकड़ा तैयार किया गया है वो आंकड़ा ये है। कैलकुलेशन किस प्रकार होता है वो कैलकुलेशन ये है, जो कि आप देख सकते हैं। आसानी से समझे, आराम से समझे, शॉर्ट भाषा में है, स्वीट भाषा में है और लिख करके भी बताया गया है आपको। चलिए हमारे सर के द्वारा जानते हैं इसके बारे में पूरी डिटेल। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, लाइक करना है। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पाँच लाख लोगों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी आपकी है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करोगे तो पाँच लाख लोगों तक ये पहुँच जाएगा। तो उसके लिए बहुत ही तहे दिल से धन्यवाद है आपको कि पीछे भी आपने मुझे बहुत प्यार दिया और इस वीडियो को ज़बरदस्त प्यार देना है, लाइक पहुंचाना है कम से कम बीस हज़ार लाइक। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं एक लेटेस्ट अपडेट में, तब तक के लिए जानिए सर से पूरा आंकड़ा। अगर कुछ आंकड़ा समझ में नहीं आए तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आप कब रिटायर हुए थे और आपको अभी कितनी पेंशन मिल रही है। तो मैं आपको ज़रूर आशा करूंगा कि होती कोशिश मैं पूरी करूंगा कि आपको कमेंट का जवाब वापस देने की। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
कैलकुलेशन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कट ऑफ डेट, यानी कि 16 नवंबर 1995 का डेट, जिस दिन EPS 95 एक्शन में आया था, जिस दिन से लागू हुआ था। तो पेंशन दो कैटेगरी में बटा हुआ है, एक 16 नवंबर 1995 से पहले और एक 16 नवंबर 95 के बाद जब EPS लागू हुआ था। पहले का पेंशन फैमिली पेंशन स्कीम 1971 के तहत कैलकुलेट होती है और बाद का पीरियड का पेंशन का जो अमाउंट होता है वो EPS 95 के तहत कैलकुलेट होता है। तो ये डिफरेंस आपको समझना होगा। पहले जानते हैं आसान तरीका जो कि लागू होता है EPS 95 के ऊपर। EPS 95 के तहत pension calculation का तरीका बहुत ही आसान है, वो हम देखेंगे। और उसके बाद हम लोग देखेंगे 16 नवंबर 1995 से पहले की जिनकी सर्विस रह गई होगी उसका भी पेंशन कैलकुलेट करने का तरीका क्या होगा वो भी देखेंगे। और सबसे अंत में हम एग्जाम्पल के साथ देखेंगे कि जिनका दोनों की तरफ सर्विस रहा है 95 से पहले और 95 के बाद, या तो अभी सर्विस कर रहे हो या रिटायर कर चुके हो, उनका एग्जाम्पल के साथ देखेंगे कि उनका पेंशन कैसे कैलकुलेट होता है। आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले मैं कुछ चीजें क्लियर कर दूं कि हम उन्हीं केसेस पे जोर दे रहे हैं जिनका सुप्रीम कोर्ट के फैसले के वजह से जिन पे असर पड़ने वाला है, यानी कि जिनको ज्यादा पेंशन मिलने वाला है। और ये उन्हीं लोगों को मिलने वाला है जिनकी बेसिक सैलरी ज्यादा रही थी, जो उस समय का अलाउ किया जाता था मूल वेतन का लिमिट, उससे ज्यादा वेतन रहा था। यानी कि 2014 से पहले जिनका मूल वेतन पैंसठ सौ से ऊपर रहा हो या 2014 के बाद 15,000 से ऊपर रहा हो और वो कभी भी हायर बेसिक सैलरी के साथ रिटायर किए हो तो उनका पेंशन हायर बनेगा। तो हम उन्हीं लोगों पे ध्यान दे रहे हैं, उन्हीं लोगों के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। रिटायर्ड लोगों को बढ़ा हुआ पेंशन पाने के लिए मिसिंग जो कंट्रीब्यूशन रहा है वो वापस देना होगा, उसी के बाद वो बढ़े हुए पेंशन को पाने के लिए एलिजिबल होंगे। और जो लोग अभी काम कर रहे हैं वो मिसिंग कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं पीएफ बैलेंस से, और आगे भी जब तक वो काम करते रहेंगे वो उन्हें बढ़ा हुआ कंट्रीब्यूशन अपने एम्प्लॉयर के साथ मिलकर देना होगा, तभी वो बढ़ा हुआ पेंशन पा पाएंगे। आइए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कैलकुलेशन कैसे होगा। कैलकुलेशन में घुसने से पहले सबसे पहले आपको तय करना होगा कि आप किस कैटेगरी में हैं, आप, आपका सर्विस किस कैटेगरी में आता है। तो जैसा कि मैंने पहले बताया था 16 नवंबर 95 का पीरियड बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उससे पहले की सर्विस को पास्ट सर्विस बोलेंगे और उसके बाद की सर्विस जो EPS 95 के तहत आती है उसको हम लोग एक्चुअल सर्विस बोलेंगे।
और इसी के तहत कैलकुलेशन में हम आगे बढ़ेंगे, बताऊंगा कि इसकी मदद से आप कैलकुलेशन कर पाएंगे। 16 नवंबर 95 की सर्विस को के बाद की जो भी सर्विस है उसको हम लोग पेंशनेबल सर्विस बोलेंगे और इसी टर्म्स के बदौलत आपको वो फॉर्मूला दिखेगा जिस फॉर्मूले में इनको रख के आप आसानी से अपना EPS 95 के तहत का कैलकुलेशन कर सकते हैं। और लास्ट टर्म जो आता है वो है पेंशनेबल सैलरी। पेंशनेबल सैलरी वो होती है जो आपके लास्ट के 12 महीने की सैलरी का बेसिक सैलरी और डीए का एवरेज हो, यानी औसत हो, वही आपकी पेंशनेबल सैलरी होती है। और पेंशनेबल सर्विस के बारे में भी एक बात बता दें कि अगर ये 20 साल से ऊपर होता है तो आपको 2 साल का बोनस मिलता है। अगर आपने 20 साल या 21 साल की सर्विस की है तो 2 साल का बोनस मिलेगा और आपकी पेंशनेबल सर्विस बढ़ के 22 या 23 साल हो जाएगी। आइए अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं ये फॉर्मूले में कैसे यूज होता है। तो फॉर्मूला है EPS 95 के तहत पेंशन कैलकुलेट करने का, pensionable salary multiplied by pensionable service divided by 70। जी हाँ, पेंशनेबल सैलरी मैंने बताया था जो 12 महीने का औसत होगा लास्ट सैलरी का, और पेंशनेबल सर्विस मैंने वो बताया था EPS 95 के लागू होने के बाद जितने महीनों में आपने कटौती कराई है EPS 95 के तहत, वही आपकी पेंशनेबल सैलरी है। तो अगर किसी का बीस हजार रुपए का पेंशनेबल सैलरी रहा हो लास्ट 12 महीने का एवरेज औसत, और उसने 21 साल तक पेंशनेबल सर्विस की हो, यानी कि 95 के बाद 2016 तक सर्विस की हो और रिटायर किए हो, तो उनको 2 साल का बोनस मिल जाएगा, उनकी पेंशनेबल सैलरी 23 साल कैलकुलेट होगी। तो इस, इस कैलकुलेशन में इसको 70 से डिवाइड करने के बाद जो फाइनल पेंशन आ रहा है EPS 95 के तहत, अगर इन्होंने बढ़े हुए वेतन के हिसाब से डिडक्शन करवाया है या भुगतान देने के लिए रेडी है, जो कि बीस हजार रुपया है, जो 2014 के बाद जो 15,000 का लिमिट था उससे भी ऊपर है, तो इनका पेंशन छह हजार पाँच सौ इकहत्तर रुपये बन रहा है। आइए अब आगे देखते हैं पास सर्विस, यानी 95 से पहले की जो सर्विस रही है उसके बेसिस पे पेंशन कितना बन रहा है उसका भी कैलकुलेशन करना सीखते हैं कि वो कैसे करते हैं। इसके लिए सबसे पहला इंपॉर्टेंट चीज जो आपको देखना है वो है आपका बेसिक अगर पच्चीस सौ रुपए से कम है तो आपके लिए कैलकुलेशन अलग है, अगर आपका बेसिक 2500 से ऊपर रहा है तो आपका कैलकुलेशन अलग है। जिस समय आप रिटायर कर रहे हो उस समय की बात हो रही है। तो हम अपने पूरे सीरीज में 2500 से ऊपर वाले कैलकुलेशन पे ही ध्यान देंगे पास सर्विस में। फैमिली पेंशन के तहत जब हम पेंशन कैलकुलेट करते हैं उन्नीस सौ पंचानवे से पहले वाले सर्विस के लिए, तो इसमें चार श्रेणियां हैं। उसमें टोटल सर्विस की, उसमें 11 साल तक की सर्विस यानी 1 साल से लेकर 11 साल तक सर्विस को तो वो एक श्रेणी में, 11 साल से 15 साल दूसरी श्रेणी, और 15 से 20 साल तीसरी श्रेणी, और 20 साल से ऊपर चौथी श्रेणी में आता है। तो इन चार श्रेणियों में बताते हैं अलग-अलग पेंशन, जो एप्लीकेबल पेंशन होगा इनके आधार पे एक टेबल निकलता है। दो टेबल EPFO ने दिए हैं जिनके बेसिस पे आप कैलकुलेट कर सकते हैं इन सब के आधार पे कि आपका पेंशन कितना हो रहा है। पहला टेबल देखते हैं। पहला टेबल जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपका सबसे इंपॉर्टेंट चीज सैलरी ढाई हजार रुपए तक है या ढाई हजार रुपए से ऊपर है। तो इन दो केसेस में अगर आपने 11 साल तक की या उससे कम की सर्विस की है और सैलरी आपकी ढाई हजार से नीचे है तो आपका पेंशन जो एप्लीकेबल पेंशन बन रहा है वो अस्सी रुपए है, और अगर आपकी सैलरी ढाई हजार से ऊपर है तो ये पचासी रुपए है।
अगर आपने 11 साल से 15 साल के बीच में सर्विस की है तो और आपका बेसिक सैलरी पच्चीस सौ रुपये तक ही है तो आपको 95 रुपये बनते हैं। अगर 2500 से ऊपर आपकी बेसिक सैलरी है तो 105 रुपये बनते हैं। लेकिन अगर आपका सर्विस 15 से 20 साल के दौरान है तो आ, और आपकी सैलरी 2500 से नीचे है तो आपका एप्लीकेबल पेंशन 120 रुपये है और ज़्यादा सैलरी के केस में 135 रुपये। ऐसे ही 20 साल से ऊपर की सैलरी में ये डेढ़ सौ रुपये है, ढाई हज़ार से नीचे की सैलरी के लिए, और 170 रुपया है सैलरी के लिए। लेकिन ये अभी फाइनल अमाउंट नहीं है, इसमें एक मल्टीप्लायर लगेगा जो हमें EPFO द्वारा टेबल बी के रूप में दिया जाता है। टेबल बी में इन सब के लिए एक मल्टीप्लायर मिलेगा, जितने साल की सर्विस हुई है वो मल्टीप्लायर लगाने पे ही अगर 11 साल में 95 आ रहा है और इसका मल्टीप्लायर हमें मिलता है 2, तो ये बढ़ के 190 हो जाएगा। ऐसे ही अगर ये 135 आ रहा है पंद्रह साल से 20 साल के सर्विस के बीच में ढाई हज़ार से ऊपर की सैलरी में, और वो 15 का कैलकुलेशन 3.5 आ रहा है तो ये 3.5 से मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये सैलरी बढ़ के 500 के ऊपर चली जाएगी। तो ऐसे ही ये मल्टीप्लायर के इफेक्ट डालने के बाद ही हमें एक्चुअल पास्ट सर्विस का फाइनल फिगर मिलेगा। तो आइए देखते हैं ये टेबल बी जिसमें हमें ये मल्टीप्लायर मिलने वाला है, वो टेबल बी क्या बोलता है। टेबल बी आपका ये रहा, table B less than one year तो 1.039, तो इसका मल्टीप्लायर एक साल में एक, दस साल में आप देखेंगे दो गुना हो जा रहा है, और करीब करीब पंद्रह साल में तीन गुना हो जा रहा है, बीस साल में ये करीब करीब साढ़े चार गुना हो जा रहा है, पच्चीस साल में साढ़े छः गुना हो जा रहा है, तीस साल में साढ़े नौ गुना हो जा रहा है, और चौंतीस साल में साढ़े तेरह गुना हो जा रहा है। तो ये मल्टीप्लायर लगेंगे आपके पास सर्विस के ऊपर। तो उस मल्टीप्लायर के बाद जो हमें सैलरी मिलेगी वही हमारा एक्चुअल पास्ट पेंशन होगा। अब जैसा कि मैंने पहले बताया था, हम एग्जाम्पल के साथ देखेंगे और अलग-अलग पीरियड में जो लोग रिटायर कर रहे हो उनके ऊपर देखेंगे कि फाइनल पेंशन, एक्चुअल सर्विस और पास्ट सर्विस दोनों को मिला के एग्रीगेट जो होता है वो कितना बनेगा। तो आइए आगे बढ़ते हैं हम आगे की कैलकुलेशन की तरफ। शुरुआत करते हैं उन लोगों से जो 16 नवंबर 95 यानी EPS 95 के लागू होने के बाद कभी भी 2000 पहले से, 16 नवंबर 2000 पहले से रिटायर किए हो, यानी कि शुरू के 5 साल में जो लोग रिटायर कर गए तो उनका क्या होता है। तो आगे बढ़ने से पहले ये बता दूं कि EPS 95 में नॉर्मली पेंशनेबल सर्विस जो होता है वो 10 इयर्स का होता है। 10 इयर्स होने के बाद ही आप पेंशन के लिए एलिजिबल बनते हैं, और 95 में ये लागू हुआ था, यानी कि 10 साल यानी 2005 तक वो पीरियड जो था उसमें कभी भी वो पूरा पेंशनेबल सैलरी के लिए नहीं बन सकता। तो उसके लिए EPFO ने अलग कैलकुलेशन के तरीके बताए हैं, और 2005 के बाद का तरीका सबके लिए एक जैसा है। तो आइए देखते हैं दो, पहले 2000 तक, फिर 2005 तक, और फिर दो, जो 2005 के बाद जो रिटायर कर रहे हैं उनका कि कैसे कैलकुलेशन होगा। सबसे पहली चीज जो इंपॉर्टेंट है वो है कि 95 से पहले की past service, year of service before 1995। हमने बहुत सारे केसेस लिए हैं, एक लेके चल रहे हैं जिसमें 33 साल तक कर लिया हो जॉब पहले, एक में लेके चल रहे हैं कि 95 तक 25 साल हुआ हो, तीसरे केस में हम 19 इयर्स पास सर्विस ले रहे हैं और चौथे केस में 15 साल पास सर्विस और पांचवें केस में 10 साल का पास सर्विस, ताकि एक पूरा स्पेक्ट्रम कवर कर पाए हम। बेसिक पेंशन इन लोगों का जो रहा है ढाई हजार से ऊपर हम मान के चल रहे हैं, ताकि वही लोग को हम एड्रेस कर पाए जिनके सुप्रीम कोर्ट के फैसले की वजह से पेंशन बढ़ने वाला है। तो इसके बेसिस पे जो बेसिक पेंशन जो हमने पहला टेबल बताया था उसके हिसाब से जो इन लोगों का बन रहा है बेसिक पेंशन वो है एक सौ सत्तर रुपया, एक सौ सत्तर रुपया, यहाँ एक सौ पैंतीस रुपया, एक सौ पाँच रुपया और पचासी रुपया अगर आपका दस साल का पास सर्विस रहा है। और ईयर ऑफ सर्विस जो रहा है वो 95 के बाद इसके ऊपर हमारा टेबल बी लागू होता है। तो ईयर ऑफ सर्विस इनका वन ले लिया है, टू ले लिया है, थ्री ले लिया, फोर ले लिया, फाइव ले लिया है। फाइव यानी कि आप दो सन 2000 में पहुंच जा रहे हैं। ये 96 में रिटायर कर रहे हैं, 97 में, 98 में, 99 में और ये 2000 में रिटायर कर रहे हैं, क्योंकि 2000 बाद का कैलकुलेशन फिर चेंज होने वाला है। तो उसके बाद का कैलकुलेशन हम अगली बार देखेंगे। अभी हम लोग 2000 तक में रिटायर करने वाले लोगों का, 95 से 2000 के बीच में रिटायर करने वाले लोगों का हम लोग देख रहे हैं। तो इसका टेबल बी से मल्टीप्लिकेशन फैक्टर जो आ रहा है ये ऐसा आ रहा है one point one two two one one year के लिए और ऐसे पढ़ के फाइव ईयर के लिए वन पॉइंट फाइव टू सिक्स का मल्टीप्लायर आ रहा है। और ये मल्टीप्लायर लगाने के बाद जो इनका सैलरी बन रहा है पास सर्विस का वो बन के आ रहा है एक सौ इक्यानवे रुपया, इनका दो सौ छह रुपया आ रहा है, इनका एक सौ सतहत्तर रुपया आ रहा है, इनका एक सौ अड़तालीस रुपया आ रहा है, इनका एक सौ तीस रुपया आ रहा है। अब आइए आगे बढ़ते हैं। ये तो हो गया पास सर्विस। अब इनका एक्चुअल सर्विस क्या होता है, यानी कि 95 के बाद जो इन्होंने काम किया है उसके बेसिस पे EPS 95 के तहत इनका पेंशन कितना बन रहा है। तो अगर रिटायर करने के लास्ट 12 महीने में एवरेज सैलरी हम बहुत रेंज में लेके चल रहे हैं, तीन हज़ार, पाँच हज़ार, सात हज़ार, दस हज़ार और पंद्रह हज़ार, ताकि सारे लोगों को हम लोग कवर कर पाए, जो जिस रेंज में हो अपने हिसाब से देख सकते हैं। इसमें कैलकुलेटेड एक्चुअल सर्विस पेंशन जो इसमें आ जाएगा, जो हमने तरीका बताया था pensionable salary into pensionable service divided by seventy, ये फॉर्मूला लगाने के बाद जो हमें रिजल्ट मिल रहा है वो मिल रहा है यहाँ पे तैंतालीस रुपये एक साल पे, एक सौ तैंतालीस दो साल पे, तीन सौ रुपये तीन साल पे, पाँच सौ इकहत्तर रुपये चार साल पे और एक हज़ार इकहत्तर रुपये पाँच साल, यानी दो हज़ार में जो रिटायर कर रहे हैं और जिनका बेसिक सैलरी पंद्रह हज़ार की रही है उनका पेंशन EPS 95 के तहत ये बन रहा है एक हज़ार इकहत्तर। और लेकिन एक चीज और आ जाता है EPS 95 के तहत, जो लोग भी 2000 तक 95 से 2000 के बीच में रिटायर किए हों उनका मिनिमम पेंशन जो है तीन सौ पैंतीस रुपये से कम नहीं हो सकता। तो यानी कि पहले केस में, दूसरे केस में और तीसरे केस में ये कम के बजाय इन्हें कम से कम तीन सौ पैंतीस रुपये का पेंशन, फाइनल पेंशन जो मिलेगा 95 के बाद की सैलरी का, वो तीन सौ पैंतीस रुपये होगा। चौथे केस में चूंकि पेंशन ज़्यादा हो गया मिनिमम पेंशन से तो वो मिलेगा पाँच सौ इकहत्तर, जो भी ज़्यादा होगा वही पैसा मिलता है। तो तीन सौ पैंतीस और पाँच सौ इकहत्तर में पाँच सौ इकहत्तर ज़्यादा है, जो एक्चुअल उनका कैलकुलेशन के बेसिस पे था तो उन्हें पाँच सौ इकहत्तर मिलेगा। वैसे ही इनका एक हज़ार इकहत्तर ज़्यादा है तो इन्हें एक हज़ार इकहत्तर मिलेगा। तो ये हो गई अलग अलग पास्ट सर्विस यानी 95 से पहले की सर्विस और एक्चुअल सर्विस यानी 95 के बाद की सर्विस, इनके बेसिस पे कैलकुलेशन। अब देखते हैं कि इन दोनों को जोड़ के फाइनल पेंशन कितना बनता है। तो फाइनल पेंशन में भी फिर एक बार एक मिनिमम का कॉन्सेप्ट आएगा, इसलिए देखना जरूरी है। जैसे कि इन्होंने आ, सारे केसेस को फिर से देखते हैं।
95 से पहले 33 साल और 95 के बाद एक साल, यानी टोटल 34 साल इन्होंने जॉब किया। दूसरे केस में 25 साल पहले, दो साल बाद में 27 साल जॉब किया। तीसरे केस में 19 साल पहले, तीन साल बाद में 22 साल जॉब किया। चौथे केस में 15 साल पहले, चार साल बाद में 19 साल जॉब किया। और पांचवें केस में 10 साल पहले और पाँच साल बाद में 20 साल तक जॉब किया। तो इन सब केसेस में हम देख रहे हैं कि मिनिमम जो पेंशन बन रहा है, एग्रीगेट पेंशन तो हमारा हो गया पास सर्विस और एक्चुअल सर्विस को जोड़ के ये पेंशन बन चुका। अब इस, अगर ये मिनिमम पेंशन से कम रहा तब तो मिनिमम पेंशन मिलेगा, अगर ये मिनिमम पेंशन से ज़्यादा है तो यही पेंशन मिलेगा। तो मिनिमम पेंशन जो डिसाइड होगा ये इसके ऊपर डिसाइड होता है कि 24 साल से पहले रिटायर कर गए हैं या 24 साल की टोटल सर्विस रही है। अगर 24 साल की टोटल सर्विस रही है तो 500 रुपया मिनिमम पेंशन, अगर 24 साल से कम की सर्विस रही है तो दो सौ पैंसठ रुपया मिनिमम पेंशन। तो अब देखते हैं इनका मिनिमम पेंशन के हिसाब से फाइनल पेंशन क्या बनता है। तो एक्चुअल पेंशन इनका पहले केस में जो 33 साल 95 से पहले जॉब कर गए थे और एक साल बाद में किया था, तो इनका मिनिमम पेंशन पाँच सौ रुपया है, लेकिन इन्हें एग्रीगेट पेंशन 526 मिल रहा है, इसलिए इन्हें 526 मिलेगा। दूसरे केस में जिन्होंने 25 साल पहले और दो साल बाद में किया था, इनका एक्चुअल पेंशन 541 हो रहा है और मिनिमम पेंशन 500 है, यानी इनका पेंशन मिनिमम पेंशन से ज़्यादा है, इसलिए इन्हें एक्चुअल पेंशन मिलेगा। और सारे केसेस में हम लोग देख रहे हैं कि एक्चुअल पेंशन मिनिमम पेंशन से ज़्यादा होने की वजह से अब इन्हें इन्हें एग्रीगेट पेंशन मिल रहा है। तो ये तो हो गया 2000 तक के लोगों के लिए। अब देखते हैं उन लोगों का जो 2000 से लेके 2005 के बीच में रिटायर किए हों कि उनका टोटल पेंशन कैसे कैलकुलेट होगा और कितना अंदाजन बनेगा अलग-अलग केसेस के हिसाब में। फिर हम लोग पांच केसेस लेके चलते हैं, 33 साल की पुरानी सर्विस, 25 साल की पुरानी सर्विस, 19 साल की पुरानी सर्विस, 15 साल की पुरानी सर्विस, 10 साल की पुरानी सर्विस। अब इसमें नई सर्विस सिंस 2000 बाद की बात कर रहे हैं तो 5 साल से ऊपर ही पूरा करेंगे ये, तो 6 साल का मान के चल रहे हैं, 7 साल का मान, 8 9 10 का मान के चल रहे हैं, बाद हमारा ईयर 2005 आ जाएगा, जिसके बाद का कैलकुलेशन अलग तरीके से होगा। तो फिर उस पहले ही की तरह इस बार भी देखें कि बेसिक सैलरी जिनका ढाई हज़ार से ऊपर रहता है उनका बेसिक जो पेंशन बन रहा है 170, 170, 135, वो जो टेबल हमने दिखाया था उसके बेसिस पे पहले टेबल के हिसाब से बन गया। और दूसरे टेबल से हमें ये मिल गया कि अगर इन्होंने 95 से ऊपर 6 साल, 7 साल, 8 साल, 9 साल, 10 साल किया है तो ये मल्टीप्लीकेशन फैक्टर इनके लिए अब इस सर्विस के हिसाब से ऐसी बनती है जो आप देख रहे हो। 9 साल के लिए 2 पॉइंट ऑलमोस्ट 9 साल पे दुगना हो जा रहा है और 10 साल पे 2.243। तो इसके बेसिस पे जो कंप्यूटेड पेंशन आ रहा है इन लोगों का 280, 303, 260, 218, 191 ऐसा बन के आ रहा है। तो ये तो हो गया पास सर्विस का पेंशन। अब आगे देखते हैं एक्चुअल सर्विस यानी 95 के बाद वाली सर्विस का पेंशन कितना बनता है। तो ये सर्विस हम पहले ही देख चुके हैं, 6, 7, 8, 9, 10 साल का लेके चल रहे हैं और बेसिक सैलरी हम लोग 3000, 5000, 7000, 10000 और 15000 का लेके चल रहे हैं। तो एक्चुअल जो हमारा कैलकुलेशन हमने बताया था कि pensionable salary into pensionable service by 70 करने पे जो पेंशन बन रहा है, यहाँ दो सौ सत्तावन बन रहा है, यहाँ 500 बन रहा है, यहाँ 800 बन रहा है, यहाँ बारह सौ छियासी रुपया बन रहा है और यहाँ इक्कीस सौ तैंतालीस रुपया बन रहा है। लेकिन जो मिनिमम एलिजिबल पेंशन होता है इन कैटेगरी के जो लोग 2000 से 2005 के बीच में जो लोग रिटायर किए हैं उनका मिनिमम पेंशन जो एक्चुअल सर्विस का बनता है वो 438 बनता है। तो अगर 438 से कम है ये कैलकुलेटेड पेंशन तो कम से कम 438 मिलेगा। अगर कैलकुलेटेड पेंशन 438 से ऊपर है तो कैलकुलेटेड पेंशन मिलेगा। तो ऐसे ही देखिए यहाँ आपको कैलकुलेटेड पेंशन जो है दो सौ सत्तावन कम है 438 से, इसलिए कम से कम 438 पेंशन मिल रहा है। यहाँ पे पाँच सौ रुपया एक्चुअल कैलकुलेटेड पेंशन है और मिनिमम पेंशन 438 है, इसलिए ज़्यादा वाला पाँच सौ रुपये मिलेगा। यहाँ ज़्यादा वाला आठ सौ रुपये, यहाँ बारह सौ छियासी रुपये, यहाँ इक्कीस सौ तैंतालीस रुपये। तो ज़्यादातर केसेस में हम देख रहे हैं कैलकुलेटेड पेंशन अब ऊपर चला गया है मिनिमम पेंशन से, तो वही पेंशन मिलेगा। अब इन दोनों को जोड़ के एग्रीगेट क्या बनेगा, तो पहले के तरीके से ही देखते हैं कि बेसिक सैलरी जो रही है इन लोगों की तीन हज़ार, पाँच हज़ार, सात हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार के हिसाब से एग्रीगेट पेंशन जो बन रहा है, यानी पास सर्विस और एक्चुअल सर्विस को जोड़ के वो सात सौ अठारह रुपये, ये आठ सौ तीन रुपये, ये दस सौ साठ रुपये, ये पंद्रह सौ चार रुपये और तेईस सौ चौंतीस रुपये। और टोटल ईयर्स ऑफ सर्विस इनकी हो गई है उनचालीस साल, बत्तीस साल, सत्ताईस साल, चौबीस साल, बीस साल। तो इन सब के बेसिस पे जो मिनिमम पेंशन बन रहा है इन लोगों का वो छः सौ, छः सौ, तीन सौ पच्चीस, तीन सौ पच्चीस और तीन सौ पच्चीस बन रहा है। तो इसके बेसिस पे जो इनका फाइनल पेंशन मिल रहा है सबके केस में ये कैलकुलेटेड पेंशन ज़्यादा है, इसलिए इन सबको कैलकुलेटेड पेंशन मिल रहा है सात सौ अठारह रुपये, आठ सौ तीन रुपये, दस सौ साठ रुपये, पंद्रह सौ चार रुपये और तेईस सौ चौंतीस रुपये। इन सबको बड़ा वाला पेंशन मिल रहा है। आइए देखते हैं थर्ड केस, जो लोग 2005 के बाद रिटायर किए हो, यानी कि EPS 95 में जिन्होंने 10 साल पूरा कर लिया हो, तो उनका पास सर्विस फिर हम अपने पुराने एग्जाम्पल के हिसाब से चलते हैं पच्चीस साल, उन्नीस साल, पंद्रह साल, दस साल और पाँच साल की सर्विस जो उन्होंने 95 से पहले की हो, उसके बेसिस पे जो पेंशन बन के आ रहा है, जैसा कि मैंने पहले भी समझाया था कि सबसे पहले बेसिक पेंशन निकालते हैं, फिर उसमें मल्टीप्लाई टेबल बी से मल्टीप्लायर फैक्टर लेते हैं जो 95 के बाद की सर्विस के ऊपर डिसाइड होता है। यहाँ हम 2005 का एग्जांपल ले रहे हैं, तो यानी 10 साल से ऊपर की सर्विस होगी, 11 साल, 14 साल, 17 साल, 20 साल और 23 साल अभी तक मैक्सिमम हो सकता है, जो 2018 में खत्म होता है और वहां पे आपको दो साल और ऐड होने पे 25 साल भी हो सकती है बोनस पेंशनेबल सर्विस। इनका पेंशन जो बन के आ रहा है 412, 412, 404, 412 और 519 के आसपास बन रहा है। अब देखते हैं एक्चुअल सर्विस के बेसिस पे उनकी जो पेंशन की राशि कैलकुलेट होती है हमारे उसी फॉर्मूले से, pensionable service into pensionable salary divided by seventy. तो यहाँ पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार और पचास हज़ार की बेसिक सैलरी रिटायरमेंट के टाइम पे लास्ट बारह महीने का एवरेज बेसिक सैलरी ये लेके चल रहे हैं। और जैसा कि 2005 के बाद रिटायर करने वालों का है तो ग्यारह साल, चौदह साल, सत्रह साल, बीस साल और तेईस साल का पीरियड ले, तेईस साल उनके लिए जो ऑलमोस्ट 2018 में रिटायर कर रहे होंगे उनके हिसाब से होगा। तो ये जो फाइनल फिगर बन के आ रहा है, या इक्कीस साल जिनका ले लें, सोलह में जिन्होंने रिटायर किया होगा उनका करीब करीब दो साल का बोनस मिल जाएगा, तो वो तेईस साल उनका हो जाएगा पेंशनेबल सर्विस। तो फाइनल एक्चुअल सर्विस जो निकल के आ रहा है पेंशन वो है सात सौ छियासी रुपये, यहाँ दो हज़ार रुपये, ये चार हज़ार आठ सौ संतावन रुपये और इन लोगों के मिनिमम पेंशन सैलरी छः सौ पैंतीस है। तो हम देख रहे हैं कि सारे केसेस में जो कैलकुलेटेड सैलरी है वो मिनिमम पेंशन से कई गुना ऊपर है। तो इन लोगों को बढ़ी हुई सैलरी यानी कि सात सौ छियासी, दो हज़ार और सत्रह साल जो यानी कि ऑलमोस्ट 2012 में रिटायर कर रहे हों और बेसिक सैलरी बीस हज़ार की हो, उनका अभी का पेंशन EPS 95 के हिसाब से चार हज़ार आठ सौ संतावन रुपये होगा। ऐसे तेईस साल वालों के अगर पचास हज़ार की बेसिक सैलरी हो तो सोलह हज़ार चार सौ उनतीस रुपये तक का पेंशन बन जाता है। अब देखते हैं कि फाइनल पेंशन इनका क्या होगा, दोनों को जोड़ के, और वो मिनिमम जो पेंशन है आठ सौ रुपये होता है, दोनों का एग्रीगेट पेंशन मिला के आठ सौ से कम नहीं होना चाहिए। जो लोग भी 2005 के बाद रिटायर कर रहे हैं उनका पास सर्विस और एक्चुअल सर्विस मिला के पेंशन आठ सौ से कम नहीं होना चाहिए। आठ सौ से अगर कम है पेंशन तो मिनिमम आठ सौ रुपया मिलेगा और आठ सौ से ऊपर है तो जो भी आपका कैलकुलेटेड पेंशन है वो मिलेगा। तो इन केसेस में हम लोग देख रहे हैं कि जो 25 साल पहले और 11 साल बाद में किया हो और 5000 की सैलरी पर रिटायर किए हो उनका पेंशन करीब तेरह सौ पाँच रुपये आ रहा है। अगर जो लोग 19 साल पहले और 14 साल बाद यानी कि करीब करीब ये 2009 में रिटायर किए हों और 9 में रिटायर करते समय अगर इनकी इनका पेंशन 10, अगर इनका बेसिक सैलरी दस हज़ार रुपये था तो इनका जो बढ़ा हुआ पेंशन होगा वो दो हज़ार चार सौ बारह रुपये होगा। वैसे ही जिन लोगों ने पंद्रह साल 95 तक किया हो और 17 साल उसके बाद सर्विस किया है, 2012 में रिटायर किए हो बीस हज़ार की बेसिक सैलरी के हिसाब से, तो उनका एग्रीगेट पेंशन पाँच हज़ार दो सौ उनतीस बनता है और वही उन्हें मिलेगा, उनके लिए वही एलिजिबल होगा। जो 10 साल पहले यानी कि 95 में 10 साल पूरा किया हो, उसके साथ 20 साल यानी 2015 में रिटायर किए हो और 30 हज़ार की बेसिक सैलरी पर रिटायर किए हो तो उनका जो पेंशन बन के आ रहा है आठ हज़ार नौ सौ पचहत्तर रुपया। ऐसे ही जो लोग नाइन नाइन नाइनटीन नाइन्टी से काम कर रहे हो और नाइन्टी फाइव तक पाँच साल किया हो और नाइन्टी फाइव के ऊपर तेईस साल किया हो, यानी कि इक्कीस साल प्लस दो साल यानी दो हज़ार सोलह में जो लोग रिटायर किए हों पचास हज़ार के बेसिक सैलरी पे, उनका जो पेंशन बन के आ रहा है वो सोलह हज़ार आठ सौ इकतालीस रुपये आ रहा है। तो फाइनल पेंशन उन्हें यही मिलेगा। उम्मीद है दोस्तों ये आपको कैलकुलेशन काफ़ी समझ में आया होगा और जहाँ भी नहीं आ रहा है वहाँ पे आप वापस कैलकुलेशन टेबल को देख के समझ सकते हैं और ये वीडियो ज़्यादातर आपको हेल्प करेगा चीज़ों को समझने में और कैलकुलेट करने में। अगर कोई आपको विशेष सुझाव या विशेष क्वेश्चन रह गया है तो कमेंट में हमें ज़रूर डालें, हम कमेंट में जहाँ तक हो सकेगा उन लोगों को जवाब।